Hello everyone, I am Siddharth. I welcome you at Physics Smasher. दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग Convex spherical surface use करके refraction दिखाने जा रहे हैं एक Object की जो एक Rarer Medium में पड़ा हो। जो फॉर्मूला हम लोग डिराइव करेंगे ना, और वो फॉर्मूला एक general formula होगा प्रोवाइडेड हमारे Object जी एक Rarer Medium में पड़े हो। दोस्तों, सबसे बड़ी अजम्पशन जो हम लोग लेंगे ना, वो ये होगी कि जो हमारे surface होंगे ना, वो बहुत बड़े होंगे, जिसके चलते हमारा angle of incidence, angle of refraction और बाकी जितने भी एंगल मैं आपको शो करूँगा ना, वो सभी बहुत ही ज्यादा छोटे होंगे। ये बहुत बड़ी अजम्पशन है, इसको हमेशा याद रखना। तो चलिए दोस्तों, आज का केस शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं refraction from rarer to denser medium. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि हम लोग तो एक Rarer Medium में खड़े होंगे, लेकिन इस बार ना हमारे Object जी, वो Object जी भी एक Rarer Medium में खड़े हैं, जिसका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं मान रहा हूं म्यू वन। दोस्तों, इस डायग्राम को देख के घबराना नहीं है, वो बहुत इजी डायग्राम है। ये एक spherical surface मैं मान रहा हूं एक्स वाई। ये कौन सा होना चाहिए? क्योंकि मैं एक Rarer Medium में खड़ा होकर इस surface को देख रहा हूं, तो ये मुझे ऐसा फील होगा कि मेरी तरफ बल्ज आउट है, तो ये कौन सा होना चाहिए? Convex spherical surface. Very good. दोस्तों, इस spherical surface का ना एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं मान रहा हूं म्यू टू। तो दोस्तों, अगर मैं हमारे Object जी को देखूं, जो रे ऑफ लाइट हमारे Object जी से चलकर इस surface को स्ट्राइक करेगी, इस spherical surface x Y को स्ट्राइक करेगी ना, then it will refract. Refract तो होगी, लेकिन बेंड किस तरफ करेगी? क्योंकि Rarer Medium से डेंसर Medium में जा रही है, therefore it will bend towards a normal, और वो कुछ इस तरह बेंड करेगी कि ये प्रिंसिपल एक्सिस को मीट करेगी किसी पॉइंट आई पर, और ये आई ना हमारे Object जी की क्या है? इमेज। अब दोस्तों, मैं सबसे जरूरी बात समझाने जा रहा हूं। जो एंगल इंसिडेंट रे हमारी प्रिंसिपल एक्सिस के साथ बना रही है ना, उसको आपने हमेशा अल्फा से डिनोट करना है, अल्फा। और जो एंगल हमारी रिफ्रैक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस के साथ बनाएगी, उसको मैं लिख रहा हूं बीटा। आपने भी इसी तरह लिखना है, क्योंकि ये सेम नोटेशन चलेगी आगे चलकर भी। और जो मैंने नॉर्मल ड्रॉ की थी ना इस surface के ऊपर, जहां पे refraction मैंने कंसीडर की है, अगर उसको मैं एक्सटेंड करके प्रिंसिपल एक्सिस के साथ ज्वाइन कर दूं, तो ये जो एंगल बनेगा ना, इसको मैं मान रहा हूं गामा। वेरी गुड। अब दोस्तों, मैं आपसे एक फेवर चाहता हूं, आप क्या करो, सभी पॉइंट्स को नेम कर दो। ये तो है हमारा पोल, ये बन गई इमेज, जहां पे ये नॉर्मल मीट कर रही है प्रिंसिपल एक्सिस को, उसको मैंने नाम दे दिया सी।
अब एक और काम करना है दोस्तों, जो ये ए पॉइंट है ना, इस ए पॉइंट से आप लोग एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो प्रिंसिपल एक्सिस पर, उसको नाम दे दो एम। वेरी गुड। और बस अपना काम हो गया। अब सिंपल ज्योमेट्री का खेल है, वो आप लोग आराम से कर लोगे। इन ट्रायंगल आई ए सी, देखो आई ये रहा, ए ये रहा, सी ये रहा, वो गामा पता है किसके बराबर आ जाएगा? R plus beta. Gamma will be equals to R plus beta. वो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी होती है ना, वो लगाई है। इन ट्रायंगल ए ओ सी, इसके अंदर भी यही करना है। ए ओ सी ट्रायंगल देखो, इसके अंदर हम कैसे लिख सकते हैं? I equal to alpha plus gamma, I equals to alpha plus gamma. क्यों? और ये भी एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगा दी मैंने। अब दोस्तों अगर हम लोग स्नेल्स अंकल को याद करके गलती से इस पॉइंट के ऊपर स्नेल्स लॉ लगा लें तो क्या होगा? वो mu one into sine I equals to mu two into sine R. Oh very good. और ये एंगल ऑफ refraction है नॉर्मल के साथ जो रिफ्रैक्टेड रे बना रही है। कौन सा एंगल है ये? एंगल ऑफ refraction. तो क्या आ जाएगा? Mu one sine I equal to mu two sine R. मगर दोस्तों मैंने आपको शुरुआत में बताया था ना कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ refraction, ये जितने भी एंगल इस पर्टिकुलर केस के अंदर आएँगे वो सभी बहुत ही ज्यादा छोटे होंगे। देयरफॉर अगर एंगल छोटे होंगे तो साइन आई को मैं आई लिख सकता हूं और साइन आर को ना मैं आर भी लिख सकता हूं। वेरी गुड। तो मैंने लिख दिया mu I into I equals to mu two into R. Very good. मगर दोस्तों एक बात ध्यान से देखो, आपने ऊपर डिराइव किया that I equals to alpha plus gamma, I equals to alpha plus gamma. Therefore मैं कैसे लिख सकता हूं? Mu one into alpha plus gamma, और अगर यहां से मैं म्यू टू आर के अंदर आर की वैल्यू डाल दूं, आर क्या लिखूंगा? Gamma minus beta. Very good. तो mu two into gamma minus beta. तो दोस्तों क्योंकि मेरे एंगल बहुत ही छोटे हैं, वो अल्फा गामा बहुत ही छोटे हैं, तो इनको मैं टेंजेंट अल्फा भी लिख सकता हूं, टेंजेंट गामा भी लिख सकता हूं और टेंजेंट बीटा भी लिख सकता हूं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये याद होगा that if angle is very very small, let us say I is tending to 0, therefore it can be written as sin I और और टेंजेंट I. मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये याद होगा। तो अगर हम इस तरह लिख सकते हैं ना, तो मैं यहाँ पे अल्फा को लिख दूंगा टेंजेंट अल्फा, गामा को लिख दूंगा टेंजेंट गामा और बीटा को लिख दूंगा टेंजेंट बीटा। तो दोस्तों अगर मैं टेंजेंट अल्फा की वैल्यू फाइंड करूं ना ए ओ एम में से क्या आ जाएगी? ये ट्रायंगल देखो ए ओ एम, इसके अंदर टेंजेंट अल्फा की वैल्यू आ जाएगी A M by O M. Very good. उसी तरह दोस्तों अगर मैं अब बात कर लूं गामा की, तो टेंजेंट गामा निकालना है, ए एम सी ट्रायंगल देखो, इसके अंदर आ जाएगी value A M by M C. शाबाश। अब यहाँ पे भी गामा है तो उसकी तो वैल्यू सेम ही लिख दी मैंने A M by M C. अब बीटा देखो, और बीटा के लिए ना ये ट्रायंगल कंसीडर करो आई ए एम, इसके अंदर क्या लिखोगे A M by M I. Very good. मगर दोस्तों हमारा अपर्चर बहुत ही ज्यादा छोटा है, जैसा मैं पहले बता चुका हूं कि हमारे पॉइंट P और M के बीच में डिस्टेंस क्या हो जाएगा, निग्लिजिबल। तो मैं M को ना इक्विवेलेंट टू P लिख ही सकता हूं। तो मैं क्या कंसीडर कर लूंगा कि जहां पे M लिखा है ना मैंने वहां पे लगा दूंगा P। तो दोस्तों यहाँ पे ना पहले आप AM के साथ AM काट लेना, उसके बाद ना M जहां पे भी M बचा है उसको P से रिप्लेस कर दो। रिप्लेस करने के बाद आपको फील होगा ये कुछ इस तरह बचेगा, mu one into one upon P O plus one upon P C equals to mu two into one upon P C minus one upon P I. मगर दोस्तों अगर मैं आपको पीछे डायग्राम दिखाऊं, इसके अंदर जो PO है ना इसको मैं लिखूंगा माइनस यू। माइनस क्यों आएगा? और क्योंकि हम लोग ना opposite to the direction of incident ray move करेंगे और सभी के सभी डिस्टेंस हम लोग P से मेजर करेंगे, तो ये कितना आ जाएगा PO minus U. Very good. अब अगर बात की जाए PI की, और ये इमेज डिस्टेंस है, ये इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में ही आ रहा है, टुवर्ड्स राइट ही आ रहा है, इसको मैं लिखूंगा प्लस वी। क्या लिखूंगा? प्लस वी। तो यहां पे डाल दिया प्लस वी। और जो पीसी है, पीसी ना टुवर्ड्स राइट ही आ रहा है, in the direction of incident ray ही आ रहा है, देयरफॉर इसको मैं क्या लिखूंगा? प्लस आर। ये क्या है मेरे पास? Radius of curvature. Very good. तो दोस्तों वैल्यूज डाल लो, हमारे पास बचेगा mu one by minus U plus mu two by V equals to mu two minus mu one by R. तो ये क्या बचेगा? Minus mu one by U plus mu two by V equals to mu two minus mu one by R. लेकिन दोस्तों किस केस के लिए है ये? अगर मेरा ऑब्जेक्ट एक Rarer Medium के अंदर पड़ा हो, एक Rarer Medium के अंदर पड़ा हो, ये सिर्फ उसी केस के लिए ट्रू है। लेकिन ये एक general formula है, ये एक general formula है, ये Convex surface के लिए भी सेम आएगा, उसके लिए भी मैं आगे प्रूफ कर दूंगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सभी को ये वीडियो समझ आ गई होगी। अगर इसमें आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज नीचे दिए कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे शेयर कीजिए। Thank you.